दूसरा ग्राफ में लेता है चलिए यहां पर देखने इस वाले ग्राफ में दी यहां पर एक बर्टेक्स डी है इस बर्टेक्स से जो एज निकल रहा है वो किस बर्टेक्स पर जा रहा है दी बर्टेक्स जितना भी एज निकल ला है जैसे ये पहला एज ये निकल ला है दूसरा एज ये निकल ला है किस बर्टेक्स पर जा रहा है हुआ एस लाए वाले वाटेक्स का हम क्या है रहा है तो नहीं हो गाता हुआ क्योंकि A और C, sorry D और C एक दूसरे के थूरू connected नहीं है, यह directly connected नहीं है, तो जो directly connected होगा वही neighbor होगा उसका, neighbor मतलब परोशी होगा उसका है ना, अगर हम कहेंगे F का adjacent, तो F का कोई भी adjacent नहीं है, क्यों, क्योंकि यह किसी से भी जुड़ा हुआ नहीं है, ठीक है, इसी तरीके पे जा रहा है, A पे जा रहा है, B पे जा रहा है, और D पे जा रहा है, तो E का, इस vertex D का adjacent हो जाएगा A, B, E, इसी तरीके से अगर हम C का adjacent पूचेंगे, तो C connected है, single vertex B के दूख, तो C का adjacent हो जाएगा B, clear है, यह point clear है? यह सेर, चलिए, ठीक है, अब slide में क्या लिखा हुआता है, slide में लिखा हुआ है, अब vertex connected to a vertex, मतलब कोई एक particular vertex, दूसरे vertex से directly अगर connect है, तो वो उसका adjacent कहला है, ठीक है, vertex की बात करना है, लेकिन देखिए, incident में क्या लिखा हुआ, अब vertex connected to an age, is known as incident, कहने का यह मतलब हुआ, यह figure देखिए, यह जो B vertex है, यह यह जो तीन age निकला हुआ है, जिस पे point out करें, देखिएगा, यह पहला age, यह दूसरा age, और यह तीसरा age, है ना, यह किस-किस vertex के उपर में incident है, यह आप single इस age की बात करें, तो आप अच्छे से स B और C के तरूर, तो B और C पे वो incident है, मतलब उसका starting point और ending point जो होगा ना, उसी को हम incidence point भी कहते है, तो इस age का starting और ending point B और C है, मतलब B और C vertex से connected है, तो यह age जो है, वो incident हो जाएगा, vertex B पे और C पे, अगर हम इसकी बात करेंगे, तो यह age incident है, vertex A पे, vertex E पे, अगर हम इस age की बात करेंगे, तो यह age incident है, vertex E पे और vertex B पे, यही बात करेंगे, आया समझ में, दोनों में अंतर, तो नहीं है, यह सर, यहाँ पर multi ages है ना, E और D और A और E के बीच में, हाँ, multi ages है, लेकिन यह picture जो है न, यह deep line से सिर्फ picture में बता दिया, लेकिन आपको आपी में लिखेंगे न, तो यहाँ पर double line दाल दिजे, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी, हम आपको कल बताये हुए, यह side में देखिए, सब का degree लिखा हुआ है, ठीक है, E का degree लिखा हुआ है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, अभी है, अगर आप इसको single line ही मानत है, तो E का degree तीन ही न होगा, तो किस तरीके से हम इसको arrange करें इस graph को कि E का degree चार हो जाएगा, तो आप क्या किजेगा यहाँ पर, parallel जाल दिजेगा है, उसे तरीके से देखिए, इस vertex E का degree, E का degree कितना है, छे है, अगर आप इसको double A के लिए आप कर चुके हैं, तो यह तो double ह हो गया, तो 2 हो गया, एक 3 हो गया, अगर आप यहाँ पे इसको single मानते हैं, फिर भी अगर parallel भी कर देते हैं, तो फिर भी E का degree कितना होगा, पांच ही हो जाएगा ना, दो, दो, चार, एक 5, काम तो बना नहीं, चुकि यह 6 दिया हुआ है, इसलिए अगर E को कहेगा, E का degree अ आप को ग्राफ में मोडिफाय करना, आप पर लिजेगा, यहाँ जितना भी degree दिया हुआ, उसके एक वोडिंग आप ग्राफ को, डिया है, सरी के उपर लूप चलाएंगे, तो 7 हो जाएगा, ना, कैसे 7 हो जाएगा, इसको हम parallel एजिद नहीं बनाने के लिए बोलने है, ना, आप जिस तरीके से करेंगे, आप दुजरा तरीका भी को इंपलिमेंट कर सकते है, अगर आप इसको parallel बनाएंगे ना, और लोप नहीं चलाएंगे, तो फिर 5 ही ना होगा, यह 2 हो गया, एक 3 हो गया, और यह 2, 5 हो गया, पांचे दिया हुआ है, नहीं, 6 दिया हुआ ना, इ दूप चलेगा तो 2 यह हो जाएगा, 2-4 हो जाएगा, यह 5, 1-6 हो गया, यह हम बात करूंदाएंगे, और को दिक्कत, किसी को और को दिक्कत है, पिछले जिनका lecture परेंगे सवाद में, पिछले जिनके class में सारे अध्य परजेंट थे ना, परेंगे हैं, हम slide भी भी थे थे, कि जिसलाइड को परें कि नहीं परें मॉवाल वाइल में या कपड़ार्य कश्ण के'. ये सर्फ दिन का लें था कि जिन दॉन杉स के हैं हैं खिक्शिंग प्रोब्लम् किया है राखेष कुमार बताई यह कि प्रोब्लम और यह की प्रोब्लम और बताया है क्या था है कि आए निखिल राग बताईए हैंड शेकिंग प्रॉब्लम क्या था? मयंग कुमार बताईए हैंड शेकिंग प्रॉब्लम आयोस हैंड शेकिंग प्रॉब्लम क्या था? बताईए मनिशा कुमारी बताएंगे हैंड सेखिंग प्रोबलम क्या था जो हम कल बताये थे क्या था हैंड सेखिंग प्रोबलम Sum of the degree of the vertices equal to two times ages किसी एक ग्राफ के अंदर में टोटल बर्टेस का जो डिगरी होगा वो एज का ट्वाइस होता है कल हम इजांपल भी थे आप देखिए ग्राफ में पड़ते नहीं है बिल्कुल भी यहाँ पर देखिए यह जो ग्राफ आपके सामने खुला हुआ अगर हम इसी को ले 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 तो इसका टोटल डिगरी काउंट के लिए ग्राफ में टोटल डिगरी अगर हम इरो बर्टेक्स का डिगरी देखेंगे तो डिगरी इसका कितना है एक है अगर हम बर्टेक्स वन की बात करेंगे तो डिगरी कितना है वन है अगर बर्टेक्स टू की बात करेंगे तो डिगरी इसका टू हो जाएगा इसी तरीके से बर्टेक्स त्री का डिगरी व लेकिन इसमें बात लिखा हुआ था इसमें बात लिखा हुआ था क्या बात था इसमें एक और देरिक्टर ग्राफ रहा ही यह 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 प्रत लिखाया था था को देर्क्टर ग्राफ में होगा राकर प्रत को क्याए slides को अ uchenberry लिए एक बो नहीं पता क्योंकि दवांत मैं एक बर्टेक्स से दूसरे बर्टेक्स पर पर फात डिफाइन किया हो वह था है समझे गए ना तो उस समय में एज़ जब आफ काउंट करेंगे ना, एज zap आफ काउंट करेंगे या डिग्री जब आप काउंट करेंगे तो इन डिग्री या आउट डिग्री दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगा समझ गए ना इसलिए वो नहीं हो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना था हम कल बताये लिए और को दिकात यह सब बनाता हूंवर्ग भी के तो यह सब बन गया था जितना भी कोईश्चन था बनाये थे खोल के देखे थे स्लाइड की नहीं देखे थे बस रख लिये थे उसको इस लाइड खोले थे यह जो हम भेजेते सो व्रकु दो होगा ना जιकिसी अगर्र लूप चलेगा तो इन डीटरी के दूना में क्योंकि लूप का मतलब ही होता है क्या किसका टेंड पॉइंड से मोगा तो इसको इन डीग्री में भी कांक्कर एल depositionLeo इसलिए तो टू काउंट करते हैं लोग को, एक इन का एक आउट का, इसलिए ट्वाइस काउंट होता है लोग का में साथ. स्लाइड जितना भी हम भेजते हैं सब को खोल के देखा कर उपर हो आउसको लिखो कॉपी में नहीं लिखोगे तो सब बेकार हो जाएगा भेजना और समझाना चलिए जहां तक हम प्रहायत तो इसलिए अगे कंटिन्यू करते हैं किया है है पहले हम आपको बतादे अगर इस ग्राफ की हम बात करेंगे तो इसका डिगरी कितना है सबसे उपर वाले बटेक्स का इसका डिगरी कितना है थ्री इस वाले वर्टेक्स का डिगरी कितना है थ्री इस वाले वर्टेक्स का डिगरी कितना है थ्री तो अगर किसी ग्राफ में हर एक वर्टेक्स का डिगरी सेम हो तो उसको हम लोग रिगुलर ग्राफ कहते हैं जैसे ये ग्राफ एक रिगुलर ग्रा हाँ शे में हर एक अ मूट करते हैं वोय देंसितो तुम में हर एक अदर इ LAUGH के इसे को बद्ध्री घूए और आए ने को अनले किशी टालब का कि अगर अगर कि वी ग्राफ कटम में इट तो स्माझ में कि वह इस था समय आरा है कि नहिं है यह सब एक लिए नेक्स नमर्व है कंप्लीट ग्राफ है तो कंप्लीट ग्राफ में जो सबसे इंप्रेंट चीज यह यादद किए गए यह के वन के तू कंप्लीट गाफ को यह डिफाइन के जाता है कैपिटल के से और नीचे में यह सब सबसे नीचे में जो सबसेस नमर्व यह इस प्रेंगे तो यह मत्दब हुआ जैसे गर हम इस ग्राफ की बात करेंगे तो इसमें अगर आप कोई भी बर्टेक्स को उठाएंगे तो ये बाकी सारे बचे हुए बर्टेक्स से connected है जैसे अगर हम इस बर्टेक्स की बात करेंगे तो ये बर्टेक्स बच गया इसके बाद तो ये इस बर्टेक्स से भी directly connected है इसे भी directly connected है अगर हम यहां से इस vertex के बात करेंगे K4 वाले में तो यह भी directly connected है बाकी तीनों बचे हुए vertices ते तो ऐसे graph को हम लो complete graph करेंगे तो complete graph में क्या होगा कि किसी एक vertex को पिंग करेंगे तो बाकी जितना भी vertex बचा हुआ है अगर उस पे directly path defined किया हुआ हो उस vertex से तो उसको हम लों कहेंगे complete graph जैसे यहाँ पर देखिए अगर आप कहेंगे कि सार complete graph है इसको degree 1 बाले को आप क्यों कह रहे है complete graph क्योंकि इसमें दूसरा vertex है ही नहीं जिसके साथ वो connect हो सके तो यह भी one vertex भी complete graph होगा इसमें दो देखिए तो यह पहला अगर हम इसको लेते हैं तो यह भी दूसरे से connected है का दूसरे को लेते हैं तो यह भी इसे connected है मतलब directly path दूसरे के उपर ने assign किया हुआ यह complete graph हो ड्नी बुला यह complete graph नहीं है थे नहीं है क्यों नहीं है क्यों यह नहीं है सरे to connected नहीं है हाँ इसमें це connected नहीं है बाकी सारे बचे हुए बटेग सर्फ हे zu और मिखने मैचाने का इसमें सब्सक्राइब इस में से इस बाले ग्राफ में से और डीर को निकाल दे तो यह इस सां rendered कितने दिए इसाओ को तो युश दिति सालton टौकल से वाँ मेंसे तो लूप किसे चलेगा बता दिए कल क्लास नहीं किये थे क्या सी लूप कैसे चलेगा मतलब बताया ना लूप चलाएंगे तो सीक्स उसका हो जाएगा अच्छा डिग्री चलेगा जी एक मिनट देखो ये पीछे स्लाइड हमें ले चलते हैं देखो ये ग्राफ दिख रहा है आगर हम इसमें भर्टेक्स सी की बात करेंगे इस बले सी बटेक्स पर तो कितना एज आ रहा है इस पर है दो कॉम कॉन सा एक B से आ रहा है और एक B से आ रहा है जो C से निकल रहा है और C के उपर ही फिर आ रहा है यह सरकल बना देंगे तो लूप हो जाएगा लूप कहने का यह मतलब कि अगर किसी एज का स्टार्टिंग पॉइंट और इंडिंग पॉइंट सेम हो जैसे यह एज की हम बात करते हैं तो यह C से ही निकल आ है C पे फिर आ रहा है तो यह आपका लूप हो जाएगा और लूप में जो डिग्री काउंट करेंगे ना वो चार होगा है ना टोटल इस C वाले बटक्स के लि तो लूप के लिए C पे इन भी हो जाएगा और C से आउट भी हो जाएगा इसे लिए ट्वाइस काउंट होगा आया समझ में है यह सर्कल बना देंगे लूप के लिए रिगुलर ग्राफ कंप्लीट ग्राफ समझें नेक्स कमरा साइकल साइकल क्या होता है बताएगे तो अब लोग पर हैंगे पीचि कल के क्लास में अब जो आप स्टार्ट करेंगे वहां से इंट कर देंगे बिल्कुल सही बलाता जैसे देखो इस वाले ग्राफ में हम देखते हैं अगर मालो यह श्टार्टिंग पॉइंट लेते हैं तो यहांसे चले पिर यहां हैं यहां से चले पिर यहां हैं फिर वहीं से आघया रहां से स्टार्ट के थे अगर वहीं से आजा है और अग्राफ काफ का किसी से दिखाते थे से दिखाते थे क्या को सी से लोग डिनोट करेंगे था अ कितना होना चाहिए क्षस में साी कल बने से लिए जैसे सचायक्ण काम मर्म क्यां चाहिए लिए इसलिए टीन कम से इस लिए लिखा हुआ है दसाइकल चीन ग्रेटर दें इक टो तुटे विडिक आप शिए ना तीन से ज़्यादा यह आपको लेन अपर फार इस जाइकल हो गया यह चार बटेक्स का हो गया यह पांच वर्टेक्स हो गया जो साइकल ग्राफ यह सब सिंपल ग्राफ में आएगा ना साइकल ग्राफ नहीं आएगा सब्सक्राइब नहीं हो सकता साइकल में बिल्कुल चाहिए बिल्कुल सही विल के अंदर में जैसे आप साइकल का पहिया जो देखते हैं उसमें क्या रहता है बीच में मीड़ पॉइंट रहता उसी से बाकि पूरे वो जो आपका पहिया रहता बाकि बचा हुआ यह सारा आपस में नहीं के नहीं अच्क्ट, ध्यूक्ज कणिपषो no! ऐसे अंसु कुमार, बताईए तो विल्ट होगा वह और नहीं? क्यों नहीं होगा? क्योंकि सैंटर में वर्टीसत नहीं है हाँ, के पोल में सेंटर में बर्टिसेस नहीं है, जबकि विल के लिए सेंटर में बर्टिसेस होना था है, इसलिए यह नहीं होगा, वहीं के लिखा हुआ है, मतलब, जब बीच में को एक और एक्स्ट्रा बर्टिक्स दिया हुआ है, जिससे यह बाकी बचा हुआ सारा बर्टिक्स कनेक्टेड हो, तो वह आपका हो जाएगा, विल, जैसे यह C5 है न, तो इसको अगर विल बनाना है, तो आप क्या करेंगे, बीच में सेंटर में एक बर्टिक्स लगाएंगे और बाकी सारे को इससे कनेक्ट कर देंगे, तो यह भी आपका विल हो जाएगा, ठीक है, रिगुलर ग्राफ को किसी से दिनोट करते हैं, C से, और विल को किसी से दिनोट करेंगे, तो डबलो से, यह तिनों सिंबल याद र बताएगे तो, इसका क्या मतलब हुआ ? मतलब हुआ जितना नमर का वील है इसमें समझाते हैं इसमें यह देवल फॉर है न इसमें क्या कहा है वह थियुद नई लोटो इसमें выходитеक्स नहीं करेंगे उसी पर तो सारा डिपेंडेंट इसको क यह पॉर्ड है तो यही चिझ कहड़ा है कि अगर हम इसमें टोटल नम्म्रा वर्टेक्स लेंगे तो टोटल नम्म्र वर्टेक्स है फाइव तो वीड केतना हुजए गहां फ्लस वन एन का नमर विल को छोर के बाखी बचा हुआ वाटेक्स को हम N कहते हैं तो यह हो जाएगा चार प्लस एक टोटल नमर हो जाएगा पाइव गई थे ओरम दे रहा है समझ गे सकेंड नमर है अगर हम एजेज की बात करेंगे तो वील में टोटल नमर आप एजेज इकोईस टू एन हो जाएगा टोटल नमर आप एजेज इसमें टोटल एट हो जाएगा काउंटर के देख लिजिए 1 2 3 4 5 6 7 8 यही थे ओरम दे रहा है अगर हम इसमें देखेंगे तो यह कितना है एन का वैल्यू इस ग्राप के अंदर में 3 है तो 3 2 6 टोटल नमर आप एजेज इसमें 6 हो जाएगा काउंट कर लिजिए 1 2 3 4 5 6 यही चीज यह थे ओरम दे रहा है समझ गे सबाद में समझे की नहीं समझे यह सर इस दोनों का मतलब समझ गे क्या लिखा हुआ है अगर जी सब सो जाता है क्या यह सर समझ गया चलिए नेक्स नमर आपका एन क्यू यह सब देखिए नाम से ही किलियर है यह कोई टॉपिक नहीं है यह सब नाम से ही किलियर किया हुआ है यह एन क्यूब का क्या मतलब है क्यूब का मतलब बताइए बताइए क्यूब का क्या मतलब होता है mathematics पर है ना सेबनेट क्लास में क्यूब डिफाइंड किया हुआ क्यूब को कैसे डिफाइंड करेंगे कुमोद बताओ तुम्हें बता रहा है सब क्यूब क्या होता है क्यूब तर एक 3D फिगर होता है अबने सामने की भूजा बराबर होता है सब क्यूब एक 3D फिगर होता है जिसमें छे फेस होता है यह नहीं बुलेंगे क्यूब करा है क्यूब में यह कैसा क्यूब है यह अब क्यूब एक सार इसमें तो छे फेस हैं नहीं फिर इसको आप क्यूब कैसे कर रहा है तो क्यूब को एक्च्वली क्या गया देखिए यहां में लिखा हुआ हुआ है n-dimensional hypercube or n-cube denoted by qn is the graph that has vertices representing the two to the power n-bit string of length n the vertices are adjacent if and only if the bit strings that they represent differ in exactly one bit position this is a finding number for tenner binding number by the number part of energy the one bit of a one bit of a binding number many zero yet one i got a gunna do it when total get the number four four to one bit me either zero लिए सबस्क्राइब तो कि पार क्यों मतलब हाइग bills 0 0 0 0 0 1 0 1 1 0 0 and so on अगर चार बीट में कहेंगे तो टोटल कितना हो जाएगा 16 हो जाएगा, होगा ना, दो की पावर चार 16 नहीं होगा, तो यहीं चीर लिखा हुआ है, लिखा हुआ है, यह एक ग्राफ होता है, that has the vertices representing the two to the power n bit string of length, यह एक ऐसा ग्राफ है, जिस में हम तो की पावर n bit string में हम इसके vertex को represent करते हैं, अगर यह 2 का है, तो टोटल 4 vertex हो जाएगा, अगर एक का है, तो टोटल 2 vertex हो जाएगा है, तो की पावर 1, 2 हो जाएगा, तो की पावर 2 करेंगे, तो 4 हो जाएगा, तो की पावर 3 करेंगे, तो यह टोटल 8 vertex हो जाएगा, तो की याद को पारने से पहले आपको थोड़ा बहुत चैट का कॉंसेट याद करना परेगा शेट से याद है ना सेट से याद है ना सेट में हम आपको एक चीज बताया हुए थे partition of state याद है partitioning करना सेट को अगर माल लिजिए set A है capital A उसमें एक, दो, तीन, चार, पांच element दिया हुआ उसको partition किस तरीके से कर सकते हैं बताइए तो set A है capital A उसमें element है 1, 2, 3, 4, 5 इसको partition करना है तो ऐसमें partition करके बताइए तो कैसे कर सकते हैं partition करना मतलब divide करना set A को divide करना है आप चाहे तो one part में कर सकते हैं, चाहे two में कर सकते हैं, three में कर सकते हैं, four में कर सकते हैं and similarly आप five में भी कर सकते हैं, है ना partitioning मतलब क्या होता है, बताइए तो नहीं याद है equal part में divide करना कितना part में? equal equal part में divide करना हम यह नहीं बतायते हैं, याद नहीं है मनिशा कुमारी बताईए दो राहूर राज बताओ तो पार्टिस्निंग आफसेट क्या होता है राखेश कुमार बताईए तो पार्टिस्निंग आफसेट कि बाइप टाइट ग्राब भी समझ भी नहीं आएगा प्रेहां नहीं कुछ कि लोग बोलता है नहीं है गजहा है सब जानते हैं तो बड़ो है सब्लासम कुछ तो ठीक लाइन से अ सब्सक्राइब कि दोनों को union करने के बाद A के equal हो जाए मतलब A1 union A2 अगर हम करेंगे तो A के equal हो जाए दूसरा यह है कि अगर हम A1 का intersection करें A2 के साथ तो 5 होना चाहिए है ना होना चाहिए मतलब दोनों में एक भी element common नहीं होना चाहिए अगर हम A से को तीन पार्ट में डिवाइड कर दिए A1, A2, A3 में है ना तो A1 union A2 union A3 यह capital A के equivalent आना चाहिए दूसरी बात अगर हम A1 का A2 से intersection करें 5 होना चाहिए A1 का A3 से करें यह भी 5 होना चाहिए और A1 का A2 से करें यह भी 5 होना चाहिए मतलब तीनों का अलग-अलग हम intersection करेंगे तो सब आपस में pair by disjoint होना चाहिए कोई भी 1 का A3 के साथ पायाना चाहिए पर 2 3 का फोर के साथ पायाना चाहिए ऐसे आपको individually सब को देखना होगा गर सारा फाय आ रहा है करने का मत्तब पेर भाइड डिस जोइंट आ रहा है और एवन एटू एट्री एपो चारो का यूनियन करने के बाद के आपडल एक एक्वएलेंट आ रहा है तो हम कहेंगे कि एवन एटू एट्री फॉर एक ऐसे लशत ईहाँ किने है ही बनाया हुआ है लेकिन ग्राफ जो है न ये मैपिंग के थ्रू दिखाया हुआ है ठीक है तो वाइपर टाइट ग्राफ का डिपिनिशन जो अभी हम पीछे बात कर देते हैं वही चीज़ बताया हुआ है अगर आप किसी एक ग्राफ को दो पार्ट में डिवाइड करते हैं तो उसको हम बाइपर टाइट ग्राफ तभी कहेंगे झाण करते हैं जो दो पार्ट में डिवाइट करने डोनों का इंटर शैक्शन अंठाअ है डोनों का इंटर सैक्शन ऑले टाइट टाइफ टाइण अदरवाइस नहीं करेंगा जोटल बाटेक्स है इस में है रिटना बोटारे इस में है डियुकुल भॉटक्स इस कितना इस में है में partition कर देते हैं इस graph का माली जे नाम हम दे दिए जी one, सुरी जी, अब इसको partition करना है माली जे दो पार्ट में partition कर दे हैं जी one में और जी two में ठीक है तो इस graph g को हम बाइफलटाइट ग्राफ तभी कहेंगे जब इसके सारे बर्टेक्स को हम सारे बर्टेक्स को हम दो अलग-अलग पार्ट में डिवाइट करते हैं जैसे इसमें B1 से B6 तक लिखा हुआ है तो पहले बाले ग्राफ के अंदर में B1, B5, B3 ले लिए दुसरे बाले के अंदर में B6, B2 और B4 ले लिए अब यहां पे दो अलग-अलग पार्ट में डिवाइट करने का भी रूल है जैसा ध्यान दीजेगा यहां पर मेरे बात पर अगर यहां से हम पहले ग्राफ में D1 के लिए B1 को चूज किये पहले ग्राफ D1 के लिए हम B1 को चूज किये इसके नेबर को चूज नहीं कर सकते हैं अगर अज़ेसेंट नहीं लेंगे तो क्या होगा फिर दूसरा बताएटो B5 B3 भी हो सकता है और B5 भी हो सकता है हो सकता है ना शमझ रहना तो इस ग्राफ को पूछ रहा है HBC6 बाइपर्टाइट अगर इस ग्राफ को बाइपर्टाइट करना है तो हम क्या किये इसको दो पार्ट में पार्टिसन करना है अगर हम यहां से B1 को चूज कर लिए तो इसके एडज़ेसेंट को चूज नहीं करना है तो इसका एडज़ेसेंट है 2 और 6 2 और 6 को choose नहीं करेंगे, फिर मेरे पास क्या बचा है, 3 और 5 तो पहले बाले G1 बाले के अंदर हम ले लिए B1, B3 and B5, तो बाकी remaining क्या रागिया B2, B4 और B6, तो देखिए B2, B4 और B6, एक दूसरे का adjacent है कि नहीं है एक दूसरे का adjacent है, B2, B4, B6 नहीं है, B2, B4, B6 एक दूसरे का adjacent नहीं है, तो ग्राफ को partition करने में पहला चीज़ ये ध्यार लखिएगा कि किसी एक vertex कौन चूज़ का लेते हैं तो उसी set में हम मतलब उसी ग्राफ के अंदर में हम उसका adjacent नहीं ले सकते हैं तो दो अलग-अलग graph में ये convert हो गया ये आपका graph G है, ये दो अलग-अलग graph बन गया, ये बन गया G1 और ये बन गया G2 rule क्या कहता था, rule ये कहता था कि अगर दोनों को intersection करेंगे तो फाय आना चाहिए और हम क्या बताए, ये दो rule है इसमें, पहला rule ये है कि intersection करेंगे तो फाय आएगा, दूसरा rule क्या है कि union करेंगे तो total number of vertex भी आना चाहिए दोनों को intersection कीजिए, इस वाले को और इस वाले को कोई भी common है इस दोनों में देखे तो कोई भी common नहीं है आप दोनों का आप union करेंगे तो इसके equal है यह सर equal है, तो मतलब यह six six जो graph है, यह आपका बाइपर tight हो जाएगा समझ में आया कि नहीं आया यह सर आगे अच्छा यह बताइए तो c3 बाइपर tight होगा कि नहीं होगा नहीं होगा क्यों नहीं होगा सर उसका partition नहीं कर सकते हैं हाँ, partition नहीं कर सकते हैं क्यों नहीं कर सकते हैं, देखिए अगर आप माल लिजे कि यह graph है इसको दो part में divide करते हैं तो पहले वाले graph के अंदर में अगर v1 को ले लेते हैं, तो यह दोनों तो adjacently है इसका, इसके अलाब यह vertex है ही नहीं, तो partitioning इसका संभव ही नहीं है, partitioning आप संभव नहीं है, तो वाइपरटाइट नहीं हो गई है, आया समझ में हैं यह graph भाइपरटाइट है कि नहीं यह graph अज़ल नहीं है यह graph जो अब दिकराई स्लाइड में, 48 नमर बाइपरटाइट नहीं है अभी आपको इसमें समझ नहीं आला कि मैपिंग में बनाया हुआ है अच्छा ये अगर आप देखिए तो बाइपर टाइट है ये ये देखिए तो ये जो नीचे बना हुआ है होगा कि नहीं बता दिल्ले अगर मालो कि एक को हम इस ग्राफ ये जी मालो ये ग्राफ जी है इसको दो पार्ट में डिभाइट करें जी वन और जी टू में पहले बाले में जी वन में अगर एक को ले रहें तो एक एड़ेसेंट कौन कौन सा है एक एड़ेसेंट हो जाएगा जी एक एड़ेसेंट हो जाएगा एफ एक एड़ेसेंट हो जाएगा एक एड़ेसेंट हो जाएगा एक एड़ेसेंट हो जाएगा सी बाकी बचा हुआ बचा हुआ बी और डी है ना तो पहले बाले में बी और डी को ले लिए जी वन के अंद और F है, तो A और F नहीं ले सकते हैं, लेकिन C तो ले सकते हैं हम, ले सकते हैं न, E तो ले सकते हैं, F तो ले सकते हैं, बी तो ले सकते हैं, तो ये G2 मान लिए, और हम ये कहां बोल ला है, कि ए ग्राप को दो ही पार्ट में हम डिवाइट कर सकते हैं, पार्टिशन कर सकते हैं हम तो बूले potrzeb हैं पहले भी एंब बता चुकए है कि हम 3 पार्ट में फ्रटीन कर सकते हैं चार में भी कर सकते हैं पांच में भी कर सकते हैं लेकिन सब्सक्राइब दूसरी बात यह θα करने के बाद आई के एकोल आना से यह मतलब पेर वाइज जोइन होना चाहिए तो यह ग्राप भी वाइपर टाइट ग्राप होगा ठीक है ना कैसे होगा यह आप को करके देखना है यह आप इसको दो से तीन पार्ट में डिवाइट करके देखिएगा जैसे आग पहले अगर पाय आगया और पहला भी कंडिशन से इसपाइट कर गया तो बाइपर टाइट हो जाएगा यह थेओरम है इसको बना लिजेगा करके देखिएगा तब आपको समझना है जैसेख नमर्ण है इसल अब देखिए कंपलील खांप पर चुक हैं म्कुंपलीट गार्प में क्या कहता था है बताऀये तो कंपीट ग्राप क्या होता था है अभि परढ़ न पिछे कंप्प्रीट ग्राप इसको कहते हैं सब भूल गया अभी पीछे परहे थे ना complete graph complete graph क्या होता है अच्छा छोड़ो हटाओ यह बाइपर टाइठ है कि नहीं है यह वाला पहला पहला पाइपर टाइठ है कि नहीं है सरह है सर दूसरा अच्छा दूसरा भी हो जाएगा होगा है तुम नहीं सोच के बता होगा होगा कि नहीं हम तुछ रहे होगा कि नहीं होगा दूसरा भी होगा पहला और दूसरा दोनों ही बाइपर्टाइट ग्राफ होगा कैसे होगा यह करके देख लिए है जब कोपी में आप नोट कीजिएगा तो सिर्फ फीगर बना के नहीं छोडिएगा पूरा एक्स्ट्राइशन कीजेगा पहले का भी दूसरे का भी जैसे इस गराफ का नाम देजीजिएगा जी फिर आप झी वन लिकिएगा फिर अफिर आप झी वन लिखिएगा एगीटनी के आप इस लिए इसी तरीके से आप इस पो भी कर लिजेगा तब आपको जब रिभाइज की जिएगा तभी समझ में आएगा दर्वाइज समझ में नहीं आगा तो यह ध्यान रखिएगा complete bipartite graph क्या होगा एक ऐसा graph जो complete graph भी हो और bipartite graph भी हो दोनों के combination से बना हो उसी को हम लोग bipartite graph कते हैं देखे पीछे अभी हम तुरुंत पढ़े हैं पीछे आप तुरुंत पढ़े हैं यहां complete graph अब पीछे complete graph कर रहे थे ना यह तो है complete graph क्या पढ़े हैं देखे तब complete graph में पढ़े हैं कि किसी भी pair of vertex के बीच में कम से कम एक age तो होना ही चाहिए जैसे देखे यहां पर pair of vertices से एक age तो ही है अगर यह pair of vertices एक chuक तो हैं हन्यत है वे कैसे टेशन से आध कर ही सब्सक्राइब пам parapet उसी को हम लोग एक से ज्यादा एज वी विच्छा एक से ज्यादा एजव भी हो सकता है कम से कम हम बोल लें ना एक एज तुदानाईट है यह कम से कम एक होना चाहिए यह यह एक ठोरम है यह थेओरम का क्या मतलब है बी के एम कॉमा एन इजिक वेश्ट टू एम प्लस एंड यह भर्टेक्स के लिए करा दूसरा एज के लिए करा इसका क्या मतलब हुआ के एमन मतलब यह कंप्लीट वाइपर टाइट आपको बता रहा है पीछे में देखिए दिनोट क्या हुआ हुआ के एमन इस अग्राब डैट है इस बटेक्स सेट पार्टिसन इन्टू सबसेट्स ऑप एमन एंड टूटल मतलब कितने तरीके से हम उसको पार्टिसन कर रहें ज न जैसे देखिए इसमें अगर यह बता रहा तो यह ग्राब कंप्लीट वाइपर टार्इट ग्राम हो जाएगा के को मतरी का कैसे कैसे का कैसे है बताईए आएक सरकल में दो जाएगा एक सरकल में तीन जाएगा ना पिंद आए इसमें इक्वल उजाएगा तृ– इसलिए थ्री फीलिक वह गो और ऐसे देखो। यहां से समझो भी हूंग जैसे हम इस ग्राफ के लिए बात कर रहें तो तो हम इसको पहले बोले ना कि अगर हम A को देख रहे हैं तो A का एड़ेसेंट है G, F, E और C तो बाकी बचा हुआ कौन-कौन सा रहा गया, B बच गया और D बच गया, तो पहले सरकल में क्या गया, पहले G1 के अंदर में दो गया ना B और D तो वो पहले के लिए हो जाएगा, फिर दूसरे ग्राम में अगर हम G के लिए दिखेंगे तो G का एड़ेसेंट कौन सा है, A है और G का एड़ेसेंट है D, है ना, तो दूसरे में फिर क्या जाएगा, G2 में, F चला जाएगा, B चला जाएगा, E चला जाएगा, और C चला कि इसमें यह चला तार ना उसी तरीकसर यह टारी में यहाँपे कर riding में दोनों एक्वाल ही नम्मर में हो रहा है थेलिए अब श्योरम समझते हैं क्या दिया हुआ है कि टोटल नम्मर और वर्टेक्स इन कंप्लीट बाइपर्टाइट ग्राफ इज इक्वर्ट टू एम प्लस एन मतलब पहले ग्राफ के अंदर में टोटल अम्मर और वर्टेक्स अगर हम दोनों को जोड लें तो टोटल नम्मर और वर्टेक्स इन कंप्लीट बाइपर्टाइट ग्राफ निकल जाएगा जैसे कहने का ये मतलब इसमें एम का नम्मर कितना है टू है और एन का नम्मर कितना है त्री है अगर हम दोनों को एड़न कर देते हैं तो इस पिर दिया। यह बटेक्ष के लिए करा बाइज के लिए कर आए चाहिए कि आप गुणा कर दिजेगा यह फर्मूला हो गया, E, K, M, N, D, P, O, M, N, यहाँ पर एक और चीज लिखा हुआ है, अगर वो रिगुलर ग्राफ होगा, तो M, N का वैल्यू इक्वल ही होगा, यह एक रिगुलर ग्राफ है, तो M, N का वैल्यू इक्वल होगा, इसको आप red pen से यहाँ पे star बना लीजेगा, जितना यह जैसे about note that लिखा हुआ है, यहाँ पे भी दोतीने star लगा लेना अगा, objective question में क्या करेगा, यहाँ पे यह लिख देगा, इसके पार fill in the blanks देदेगा, और option देदेगा A, B, C, D करके चार option, तो यह आपो पूपिसे वहां पर खिल करना हैं। यह डोट है पीछे यहां पर फिटसे अव्य श्रू लिए इस फैसे फिर्टी से इस को भी आप करेंगे deze लेखेंगेगर कि लेसे नटल खेंगे और किया हoured कि कुरी में तो आओ शैय कर लिजेगा